नमस्कार हिंदुस्तान टूड़े देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ भूमी का आए देखिए खबर तैसिलदार को दीव दूबय के साथ खरीद के इंडरों पर जायजा लेने पहुचे और किसानों के लिए लिए गए गहुं के बोरो को तोला किया तो गहुं के बोरो में 500 ग्राम से लेकर देख किलो तक अधिक तोला कया था जिसके चलते रविवार की देशाम प्रशाशन ने गोहिंदा समिती प्रवंदक, मदन तिवारी और प्रादमे कर्शी साख सहकारी समिती, बागवाई के समिती प्रवंदक वीरेंशर्मा के खलाब भितरवार थाने में मामला तच कराया। वहीं चिटोली में भी इसी प्रकार के समस्या सामने आ गई थी, जिसके चलते समिती प्रवंदक दिनेशर्मा के खलाब बेल गड़ा थाने में मामला तच कराया। बितरवार से समधाता कमल साहो की रिपोर्ट पिछले चार-पांच दिन से मुझे किसानों की लगातार समध्या पूरे बितरवार छेतर से आ रहे ही थी, कि कुछ जगे किसानों के काटे अब तक नहीं लगे हैं, और जहां काटे लगे हैं, वहां किसानों से ज़्यादा आनाज लिया जा रहा है। खासकर कुछ काटों पर तो 50-150 ग्राम लिया जाना था, उसकी जगे 52 किलो और 51 किलो और 51 किलो 800 ग्राम लिया जा रहा है। उसका एक वरिफिकेशन हमको करना था, मैं अभी चीनोर भी गया था, चीनोर में लोगों की मुझे संतोष्टी मिली, नितरबार में हमने दो काटे एक गोहिंदा का चेक किया है, और दूसरा बागवई का, दोनों काटों पर दो तीन काटे और मुझे चेक करने हैं, दोनों करता जमा होना है, उसका सही है, लेकिन जो लेते हैं और उसमें से अनाज निकाल के, ब्लेक मार्केट करते हैं, और जो बेहरा उस बेजना उसको करेक्ट भी से, ये बहुत-बड़ा गुरक दंदा है, एक दिन, जो प्रगंद मौप एफाई आरोगी, उसके समझ में सा पर जांच की गई, जांच के फलसुरूप ये पाया गया कि कुछ जगों, कुछ बूरे जो आपर जो बूरे हैं, उनमें बजन निर्दारित माप से अधिक था, श्रीमान कलेक्टर मवदय के निर्देश पर अनुवागी अरिकारी, मवदय के साथ में जाकर, बिलगड़ा अदिकी का में जासका लाइगी